Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, सिप्ला के अपने पिछले वीडियो में टेंथ जुलाई के वीडियो में मैं आपको अपडेट दिया था, स्टॉक में होल्ड लगाओ, कुछ भी डरने वाली बात नहीं है। और हमारा बाइंग काफ़ी नीचे हो चुका था और जो भी फ्रेश बाइंग करना चाह रहे हैं आप बाई कर सकते हैं, क्योंकि स्टॉक के अंदर हमें ब्रेकआउट मिला है समझा के 1040 शॉर्ट टर्म, 1070 प्रोफेशनल, 1110 मैं फाइनल टारगेट प्रोवाइड किया था सिप्ला लिमिटेड में। अब हमारे टारगेट पूरे अचीव हो गए दोस्तों, पूरे अचीव हो गए। पूरे अचीव होने के बाद स्टॉक अपने प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल के पास एंड प्रीवियस अपने ट्रेडेड वैल्यू के पास के ऊपर, ट्रेडेड वैल्यू के पास के ऊपर क्लोजिंग दिया है। इसका मतलब ये है कि स्टॉक हमें और एक ब्रेकआउट देने वाला है स्टॉक ऊपर जाने के लिए, ये इसका इंडिकेशन है। पर ये कंफर्मेशन कब होगा कि स्टॉक ऊपर जाएगा? कंफर्मेशन हमें तब होगा इसके ऊपर ओपनिंग क्लोजिंग करते हुए स्टॉक को अपने प्रीवियस कैंडल का हाई लेवल ब्रेक करना होगा, जो हाई लेवल हमारा होगा दोस्तों 1210 का। ये लेवल अगर सिप्ला ब्रेक कर रहा है तो मैं इसके अंदर 1600 तक के टारगेट देख रहा हूँ। अगर ये लेवल ब्रेक नहीं कर रहा है, अगर नीचे आ रहा है, तो दोस्तों मैं आपको सिंपली सजेस्ट करूंगा जो भी बाई करके बैठे हैं डबल वन सेवन थ्री का stop loss, trailing stop loss यानी प्रॉफिटेबल स्टॉप लॉस लगा के रखिए, क्योंकि स्टॉक के अंदर प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल से जो सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर गया है, स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करते हुए, इस लेवल को ब्रेक करते हुए नीचे आएगा। और स्टॉक के अंदर जो डिविडेंड का ओवरबॉट रैली के लिए हम लोग टारगेट लगाए थे, डायरेक्ट गैप अप ओपन करके हमारे टारगेट हम लोगों को दे दिया, गैप अप ओपन करके हमारा टारगेट हमें दे दिया। अब डिविडेंड के बाद क्या होगा, रैली आएगा, रैली के बाद स्टॉक कंसोलिडेट करेगा, बायर ट्रैप करेगा, स्टॉक फॉल करेगा। तो उसके लिए एक महीने का टाइम है। अभी अभी तो मैं समझ रहा हूँ एक महीने का टाइम है, अभी नहीं बोल सकते, परसों भी गिर सकता है, मंडे ट्यूसडे भी गिर सकता है, अगले हफ्ते या उसके नेक्स्ट वीक कभी भी गिरना चालू हुआ तो रुकेगा नहीं। तो मेरा सजेशन है कंप्लीट प्रॉफिट बुकिंग हो गया, जब तक प्रॉपर ब्रेकआउट नहीं मिलता इसमें री एंट्री का सोचो मत। अगर आप खुद स्टॉक के अंदर, आप खुद, मेरा सजेशन ही है, आप खुद स्टॉक के अंदर होल्ड करना चाह रहे हैं तो trailing double one seven three का स्टॉप लॉस लेके स्टॉक के अंदर होल्ड करिए दोस्तों। अगर आपको कुछ डाउट है तो इस नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यही था मेरा एनालिसिस सिप्ला लिमिटेड पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.